हालो फ्रेंड्स नमस्ते आज हम लोग स्रीम की सर्षो वाली मसाला फ्राई बनाएंगे इसके लिए मैंने स्रीम को अच्छे तरह से धोकर इसमें नमक हल्दी डाल लिया है और मसाले के लिए ले लिया है थोड़ी सी सर्षो और जीरा दो सुख्य लाल मिर्ज एक प्याज एक लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, नमक और सर्षो तेल फेले हम स्रीम को फ्राई कर लेते ही असोन करके मैंने कड़ाई गरम कर लिए अब हम इसमें आड़ करेंगे सर्षो का स्रेल तेल गरम हो गया है अब हम इसमें आड़ करेंगे धोके रखा हुआ स्रीम चला लेंगे इसको लाल होने तर हम प्राई कर लेंगे और थोड़ी दर इसको पकाएंगे लाल-लाल हो जाने देंगे जब तक हमारा चिंग्री माच ठाय हो रहे हम मसाला का पेश रिड़ी कर लेते हैं बस तक थोड़ी देर अब आपकल होने इसको निकाल लेते हैं इसी कड़ाई में हम आग करेंगे तेल, थोड़ी सी चीनी, इसको क्यारमलाइस हो जाने देंगे, चीनी क्यारमलाइस हो गया है, अब हम इसमें आग करेंगे प्याज, मिला लेंगे अपसे से, इसमें हम आट करेंगे सर्षों का पेस्ट, आट करेंगे थोड़ी सी हल्टी पाउटर, थोड़ी सी लाग मिर्च पाउडर, तीखा आप अपने अनुसा कर सकते हैं और थोड़ी सी नमग, इन सबको अच्छे तरसे मिला लेंगे, इसमें हम आट करेंगे थोड़ा सा पानी, अब हम इसमें आट करेंगे चिंगरी माज, मिला लेंगे इसको अच्छी तरके से, आट करेंगे थोड़ा सा पानी, तुक्री माज की तुक्रा डालेंगे और इसको मिला लेंगे अच्छी तरके से, इसको पान्च बिनिट के लिए ढख लेंगे, चेक कर लेते हैं, देखिए हमारी चिंगरी माज की सबस्टो वाली सबची रेड़ी है, अब हम इसको बांद कर लेते हैं, प्लेटिंग कर लेते हैं, अब हम इसको बांद कर लेते हैं, देखिए, बनकर त्यार है हमारी सर्षो वाली चिंगरी माज की करी, ऐसे सुन्दर सुन्दर रेसिपी के लिए प्लीज प्लीज लाइक करें, सब्सक्राइब करें हरे क्रिश्कन चैनल को, थैंक्यू,